हलो दोस्तों नमस्कार केसे हैं और यह सामने जो आप बॉक्स देख रहे हैं इसमें है पीएस एल्टी 35 ए मॉडल ठीक है तो यह इस तरीकी की बॉक्स पेकिंग में आता है डबल बॉक्स रेता एक तो यह बॉक्स है किसके अंदर भी होता है तो मैं इसे जो है ओपन करता हूं फिर मैं आपको दिखाता हूं तो आप यह देख सकते हैं इसे ओपन कर लिया है और यह एक सिकनल लाइट को जा रही यह देखिए इदर पर इस तरीके की यह बॉक्स एक अंदर रहता है इसमें तो इससे भी मैं बाहर निकाल लेता हूं प्रोजेक्टर को जो है ओके तो यह प अगरे इस तरीके के दो बॉक्स रहते हैं तो पहुती सेफटी हो जाती ही प्रोजेक्टर की प्रोजेक्टर का आप देख सकते हैं तो हम यहां ओपन कर लेते हैं तो इसे जो है आप इस तरीके से बॉक्स ओपन करेंगे तो आपको सबसे पहले एक वाइरलेस माउस यहां दिखेगा ओके एसे सीरीज में और एक यह 32 जीबी पैंड ड्राइब है इसके साथ में ठीक है जो कि यह मैं अपने सभी कस्टूमर्स को देता हूं यह मैं ओके और दो रेड़न ब्लू 3D गिलास भी आपको मिल जाएगा प्रजेक्टर के साथ में मैं सब एक एक करके निकाल देता हूं है यह देखिए ठीक है और एक एससरीज पॉलेथिन बेग यह रहता है इसमें एक पावर केबल है आपका एवी केबल है और एक रेमोट है ओके तो यह एसस सेब्टी के साथ में प्रजेक्टर जाता है और यह आप देख सकते हैं टी एस एल्टी 35 ए मोडल है जो की बहुत ही प्यारे डिजाइन के साथ में है प्रजेक्टर यह आप देख सकते हैं इस तरीके का डिजाइन है प्रजेक्टर का और यह आप देख सकते हैं आप पूरा पैनल आपको मिल जाएगा पूरा टैच के थूरू ऑपरेट होता है प्रजेक्टर यहाँ पे यह सेफटी के लिए पॉलेटी में भी लगी हुई है इसका आप निकाज सकते हैं चाहे तो वैसे लगा रहे तो ज्यादा बेटर है टी एस ब्रांड का प्रजेक्टर है ओके और से ब्रीनोर में है आपको बेक साइट से भी दिखा दिता हों बेक साइड में आपको यह कनेकटिविटी हां मिल जाएगी पावर केबल इंट्रनेट लेन केबल डारेक्ट लग जाएगा रिमोट ного ब्ल candle और एक बैक में है और एक फ्रंट में फ्रंट का दिखता नहीं है वैसे और दो यूस्वी पॉर्ट यहां दिया हुआ है आउक से एवी एच्छी तरीके से अपरेट करता है और यह एक लैंस कैप यहां दिया हुआ जोगी प्रजेक्टर में से इसकी डस्ट सेफ्टिंग के लिए रहता है यहां पर सेफ्टी इसमें रहे ओके और यह बहुत ही प्यारे डिजाइन के साथ में प्रजेक्टर मिलता है आपको यहां यहां पर आपको फोकस फील मिल जाएगा ठीक है इस तरीके से आप जो है इसका फोकस सेटिंग कर सकते है मैनुवल की स्टोन भी है, डिजिटल फो डी की स्टोन भी है, पर आपको इस तरीके का, यह डस्ट फिल्टर ऐसा रहता है, इसके अंदर, तो आपको color वारा जो brush आता न, उससे आपको इसे clean कर लेना है, color वाले brush से, और फिर इसको इसी तरीके से है यहाँ पर फिट कर देना है तो यह मैंने फिट कर दिया है और यहाँ einsСпर सो सेट कर लेता हूं फिर प्र्रोजेक्टर और आपको दिखाता हूं Chinese में यहां से हम देखी टच की थोड़ी से अं कर लेंगे और पर जिक्टर यह ओन हो गया है ओके यह डीट लाइट on है मेरे रूम में तो मैं रेड लाइट जो है आफ कर देता हूं ओर हम आप देख सकते zwek ठीक है बर ब्राइटनेस प्रजेक्टर के अच्छी है एंसाई लुमेनेस 25 हो है तो कोई ज्यादा इतना दिक्कत नहीं होगा वीडियो शूट करने में ओके तो मैं मोबाइल जो है मोबाइल स्टेंट पर सेट कर देता हूं और आप देखिए होम स्क्रीन इस तरीके का आपको डाव्ट बहुत रहता है कि सर बोल कैह रहा है देखो यह फैन की वौइस आपको सठ दे रही होगी हो सकता है तो आप असा मतया समझी गया कि आपको परिजेक्टर की वास जो है सठ दे रहे है तो यह प्रजेक्टर होम स्क्रीन है एक्चुली ववा क्या मैंने इसक bonश्या भी था पहले लेकिन उसमें हुआ किont reason थो मैं उसमें पूरा सब दिखा लेकिन मैं सेटिंग नहीं धिखा पाया था इसका जो सेटिंग हो起ता रहा था की हमश्पस्राइबर्स Curry देखिण गेंगे नि काम आ जाएगा ठीक है तो ये टी-ेइस All-E tadi thirty यह मॉडल है, ठीक है, तो इसमें सब से पहले हम क्या करते है, प्रजेक्टर की जो है, मैं आपको डिटेल दिखा देता हूँ यहाँ अपे, ठीक है, एक सब डिटेल के लिए मेरे को इसमें सब से पहले यहाँ पर जाके इसका जो है वाई-फ़ाई कानेट करना पड़ेगा, ठीक है तब से पेले यहां Wi-Fi wireless वाला जो है यहां पे connect करना पड़ेगा मुझे तो यहां पे जो है मैं Wi-Fi connect कर लेता हूं अपना तो आपको इस तरीके से Wi-Fi यहां connect कर लेना जो भी आपका password है डालके यहां पे अब देखिए दोस्तों wireless माउस देने का क्या रहता है कि जैसे अभी कुछ भी टाइप है मैं फिलाल चली पासवर्ड ने डालता हूं आपको दिखाता हूं अब रिमोट से हमें एक स्टेप यहां करना है फिर हम यहां जाएंगे ठीक है जो बाते किलिया रहे आप रिमोट से इसी तरीके से ही टाइप क करता हूं और इसमें मैं वाइलेस माऊस लगाता हूं वाइलेस Всё माउस से क्या होता टाइप करने में बहुत इज़ी होता एसलिऴ बहुत समझत कि बना के अपने गौ兩個 कि यह और लोत दो सकते में इसा इप क्या है आप यहां यहां और ता आप से सै सली जो तो इस तो दोस्तों यह मैंने जो है यहाँ पाजबर डाल दिया है और ऑप स्टाल कर देका यह वाइफाई कनेक्टब jaar और एंडशनी इसली जिए साइड में झार इंधर उस लिए सब्सक्राइब नहीं हो जो खाले रिखिएगा ये वीपीए सोफिस है आपको इसे बाउनलोड कर ले रहा है इस तरीके से यहां पर डाउनलोड हो गाव क्या दोस्तों इसमें जो पी-पीटी फाइल मेरा pdf है ना जो डारेक्ट पर एंस्टाल करने के लिए इंस्टाल करके आप इसमें फाइल ओपन कर सकते हैं तो यह यहां पर देखिए डाउनलोड हो गया है यहां यह इंस्टाल हो रहा है अभी ओक्षिंग कि तो यह थोड़ा सा टाइम लेता है यहां पर इस्टाल होने पर तो यह देखिए यहां पर चीजस Talkर 2 तो यह इस्टाल होना के लिए प्रूरसा टाइब यहां पर और के फिर इस्टाल हो जायगा फिर मैं से जो है यहूज में ले सकते हैं तो दोस्ता एब जोहें यहां पर इस्टाल हो गया है तो हम यह यहां से बैक चले जाना लेइंग यहां पर मैं फिलाई प्लस कर लेता हूं इसे, उपर ही ओकी यहाई प्लस हो गया है, और अभी जो हैं इसे ओपन कर लेते हैं, यह ओपन करने के बाद यहाँ पर स्टाइप कर लेते हैं, ठीक है तो यहां पे आल डाकुमेंट्स पे मैं क्लिक कर देता हूं आपका और यह आप देख सकते हैं टी एस एल्टी ठाटी फाइब की मॉडल का यहां स्वेस्टिकेशन डिटिल बना हुगा है तो यह देखी यहां पेस्पेस्टिकेशन टेटल खुल गया है और इसक्रीन साइज जो है ना फुल जो है एकदम यहां पर आपका डर्क रूम में आप देख सकते हैं एक सो शाट इंच का स्कृंट्स बड़ा हुआ है यह देखी काफी बड़ा स्क्रीन साइज है यह कोई चो यह देखिए फुल डेयलाइट बिल्कुल फुल डेलाइट के अंदर ओके प्रोजेक्टर यहां रखा हुआ है आप देख सकते हैं इतना डेलाइट है कि आप अगवार आराम से जिस बंदे को चैस्मा भी लगा होगा न दोस्तों वेसे तो चैस्में से कहले ही नजर आता है कहने की बाते तो वह भी बंदा पूरा आराम से यहां पर रिट कर सकता हर चीज़ तो आप यहां देख सकते हैं पूरा डिटेल है टीसल्ट थाटी फाइट फाइफ ए मोडल यह प्लस इसमें लग गया इसको अठाना दबर हटाया नहीं हमने ठीक है मोडल नमबर उसे टीसल्ट थाटी फाइफ ए ही है 4K 8K वीडियो सप सब्सक्राइब कर देख सकते हैं पूरा पूरा ठीक है यह सामने है आपके जो भी सीपी यू फॉर फाइफ दिरो फॉर पॉर एंड्रोइड 9.0 रेम रोम बन प्लस एट जीबी है रेम रोम होके रेम बन जीबी है रोम अपनी एट जीबी है ब्लुटूथ है इंटरनेट ल वाइफाई इसमें 5G गिया हुआ एड प्ले कास्टिंग यूटूब प्ले स्टोर गिया हुआ है नौइस SPL 28 डीवी गिया हुआ प्रजेक्शन 50 इंच से 150 इंच है ठीक है प्रजेंटेशन के लिए प्रजेक्शन मतलब जबना ओफिस प्रजेंटेशन या एड्यूकेशन क ऐड does just movies एक और वीडियो प्रजेक्शन साइज तक का स्की साइज है मेरा अल्लीए व्या बनावा है जो कि 400 इंच पे यस इस जिट आग होई नसी इसाड बना हुआ है बिदिव घ्र ajust कर दूआ हां ले सकते हैं जो मेनुल फोकस मोड है ठीक है और यहां एस्पेक्टर एसो जो है फोर इस्टु थी शिच्टु नायं का डिस्प्ले टाइप जो है लेडी है 3D सपोर्ट रहे एनग्लाफ 3D प्रोजेक्टर है और डिजिटल जूम इन दिया हुआ एसके अंदर टीक है जूम इन आउट कर सक और टीकनोलोजी यहां दिया हुआ है वाइट एक शुन अमधे वाक का दिया हुआ है लेंप लायव 50,000 गंटे 5,000 गंटे लाइफ निकालने के लिए आपको प्रोजेक्टर को जो है कंटीनिव में 4 से 5 घंटे चलाना है कंटिन्यू में चार से पांच गंटे चला के उसे एक गंटे का रेश्ट दे दो दुबारा चार पांच गंटे चलाओ फिल्टर टाइम टॉ टाइम क्लीन करो जो मैंने सुरू में वीडियो में दिखाया है लाइफ आपको एक नमबर मिलेगी प्रोजेक्टर किये ओके सोर्स मोड आप देख सकते हैं यहां पर HDMI, USB और AV ओडियो ठीक है कनेक्टिविटी जो मैंने आपको दिखाया है HDMI के दो पोट है USB के दो पोट है AV का एक पोट है Audio Aux एक पोट है Bluetooth दिया हुआ है इंटरनेट लेंट के वर इडिया हुआ पीछे हैं और यहां पर वीडियो फ़र्वेट आप देख सकते हैं MP, EG, MP, AVI, MP4, XV, ETC, DAT, RM, RMV, B यह जो भी आपके सामने देखिए अभी में एक बोलुआ है वीडियो बहुत लंबा हो रहा और लंबा हो जागा तो आप देख सकते हैं audio, MP3, AV, ETC यह सभी है पिक्चर यह जब आपके सामने जो भी है SO series में आप देख सकते हैं इसके साथ में HDMI cable तो नहीं आता है दोस्तों यहां आपने डाल लगा लेकिन मेरे पास नहीं आया है HDMI cable नहीं है तो नहीं है वाई देखो प्रजेक्टर के साथ में ठीक है कि मैंने आपके SO series दिता दिया है इसमें कोई HDMI cable नहीं है AV cable यह पावर cable है और अपना remote है ओके और इसके साथ में 32GB pen drive है wireless mouse है और red and blue 3D glass है ओके तो यह SO series है पके HDMI cable नहीं है ओके पावर सप्लाई जो है आप यहां देख सकते है एसी 100 माइनस तो दूसो चैलिस यह आप देख सकते हैं आपके सामने यहां पर speaker 10W का है विल्कुल voice enough है 10W के speaker कोई कमी नहीं है voice के अंदर ठीक है और operating temperature यहां पर आप देख सकते हैं सामने यह आपके प्रजेक्टर का तो यह जो है पूरी डिटेल मैंने आया इस वेसी केशन डिटेल के अंदर दिखा दिया आपको तो यह जो मैंने पूरी डिटेल दिखा दिया आपको आप देख सकते हैं इसके आपको देखने के लिए बिल जाएगा यहां पर AV, HDMI 1, HDMI 2 यह सभी आपको देखने के लिए बिल जाएगा यह AVA, HDMI 1, HDMI 2 है यहां पर आपको वार्पेपर्स मिल जाएंगे ठीक है यह यह वार्पेपर्स दिये हुए कुछ यहां पर ब्राउजर सेटिंग मिल जाएगी यहां मीडिया है यहां आपका जो भी USB कनेक्ट होगा तो USB में जो भी डाटा होगा जैसे यह वार्पेपर्स में दिखा रहा है यह USB ट्राइव है इंटरनेट ले स्टोरेज है ठीक है तो यह आपका पूरा फीचर यहां दिख गया है यहां पर आपको पूरा अलग अलग अप्शिन मिल जाता सब यहां पर इमेज ऑडियो वीडियो यह सब भी मिल जाता है ठीक है तो अभी हम यहां से बैक चलते हैं और यह दोस्तों सेटिंग देखिए मैंने यूज नहीं किया है बट इसमें से शायद आपका जो रिमोट वगिरा होता कुछ उसका फंक्शन होता है इसको मोबाइल में डाउलोड करना पड़ता है या आपका जो भी यह उसमें रिमोट क कर सकते हैं इसको प्रोझेक्टर को इस तरीके कह कुछ फीचर्स है यह वाक्ति मैंने यूज सब्सक्राइं किया तो यह आपका जो है यह बस collection यूटुब II ाप के पर नहीं बस भी उट्रियुब Plug around to Connect करपाएंगे ओकिंड दिया हुआ यहां पे वह लेए यहां पे दोस्तों की है फिर यहां पर दोस्तों विल्कुल का जो है मोबायल कास्ट हो जाता है कि मैं आपको कास्ट करके दिखाता हूं अचकीक करनेक्शन और इसा चाष्ट और यहां यह इस तरीके से यहां पर यह नाम सो रहा है ना यहां पर यह इस तरीके से देखी प्रजिक्टर के नीचे यह सो रहा है यह आप देख सकते हैं इस जगे पर ओके तो इसी पर आपको यहां किलिक कर देना है यह थोड़ा सा टाइम लेगा है किलिक कर दिया है क्लिक होने के बाद ये आपका जो है you mooi डिस्प्ले आप सकते हैं कि यह कनेक्ट हो गया एक है एक अधक मोबाइल तो आप इसी तरीक से जो है mobile इसमें वीडियो अगिरा भी ली कर सकते हैं कि आपको वीडियो जो इकात वीडियो भी धिले करके दिकाई देता हूँ जैसे कि ये मेरा वीडियो इसमें में प्ले करता हूँ एक ये आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल में मैंने खुद का जो वीडियो शूट किया हुआ वही प्ले किया है और ये देखिए बिल्कुल लेगिंग वगेरा कुछ नहीं करता है एकदम इजी चलता है यहां पर ऐसी और कॉलिटी बहुती अच्छी हैं देखने के लिए मिलेगी आपको ये देखिए मैंने यहां पर एक वीडियो प्ले किया है ये फोरके ऐकर ओके और आप कॉलिटी देख सकते हैं यहां यह मोबाइल पर चला और सामने प्रोजेक्टर पर चला यह ओके यह आप देख सकते हैं बिन लेक फिरी बिल्कुल यह देखिए मोबाइल इतना हिलारा रोला रहा हूँ यहाँ देखिए स्क्रीन रोडेट हो जाएगा लेकिन कोई लेकिंग वगिंग कुछ नहीं एक नमबर स्मूज चलेगा ओके तो यह सेटिंग दोस्तों मैंने यहाँ दिखा दिया आपको तो अभी इस से एक्जिट हो जाते हैं ओके वीडियो मेरे वैसे भी बहुत लंबे ही बनते हैं और सबका टाइम कीमती ही रहता है मैं कोशिज तो करता हूँ छोटा वीडियो बनाओ लेकिन वह छोटा बनने ही पता तो यह काइंट लिंक का मैंने प्राइम यहां पर है इसमें अभी हम यहां से बेक आजाते हैं बेक आने के बाद में आपको यहां पर नेटवर्क सेटिंग मिल जाएगा नेटवर्क सेटिंग में आपको वायलेस है यह वायलेस दिया हुआ है यहां पर अभी हमने वाइफाई कनेक्ट कर रखा है और यहा लगाते हैं, तो यहां से चेंज कर लें, तो इस तरीके से यहां पर जो है, अलग-अलग यहां पर आपको features मिल जाएगा, और आपको उसके according ही यहां पर, इसे चलाना वोगा, तो यहां पर इसके अबाद में, फिर यह प्रजेक्टर में पुरुदि करेंगे तो इस तरीके से सट कर सकते हैं यह आपका पर प्रजेक्टर जाता है साइट पे है या एकदम नीचे साइट पे रखा हुआ अपने जमीन पे रख रखा है या एकदम चप से चित्का हुआ है तब यह सेटिंग आपका यहां पर काम आ जाता दोस्कों तो आप इसको उसमें ले सकते हैं बिल्कुए और यहां से अगर आपका प्रोजेक्टर ज्या सकते हैं इस तरिके से और गोर्यक्री में पूरी पूरा डेटेल में इसलेक्टर पर दोस्केशने बगए और नहीं करता में नहीं करता कूंदीयों तो rehearsal लगती है ठीक है इसकेप कर दिया तो क्या किया यहां देगी वीडियो लंबा ज़रूर होता आप वीडियो के स्केप कर दो बढ़ी आगे निकाल के देगे ना इस तरीके साब इसको कॉर्णर डू कॉर्णर सेट कर सकते हैं और इसमें रिसेट करने का भी ऑप्षिन आ जाता है आपको बेसेट करना तो आप इसे रिसेट भी कर सकते हर और यहां पे प्रोजेक्शन करना तो इस तरीकी से आप्षिन को कर सकते हों कि यहां पर कट्रीचल है अब कश्टम जूम सेटिंग मिल जाएर यहां यहां पर जैसा मैं बोलता हूँ ना वीडियो में आपको आप है रिजॉंडली और वर्टीकली इसका स्क्रीन जाय जिये इस तरीके से छोटा कर सकते हैं पिल्कुल जिस तरीके से अपरेट हो जाता है यह आप देख सकते हैं ठीक है इस प्रिजेक्टर का प्राइज जो है ले अब आपको प्राइज बहुत ही बहुत ही भातिन फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे और यह दिए देखिए लिए तो हमने और वर्टीकली इसको जूम इन किया है यदि हमें डारेटली जूम करना है यहां पर एक औप्शन और आपको मिल जाता है यहां पे आप्शन आप यहां才माम सेंट कर सकते हैं यहां पूरा आपया है कि आप कर सकते हैं यहां सेट कर सकते हैं कि प्रोजेक्टर अपने आप 15 कि बंद हों जाए आप थीर कनी सार के नभे मिने' में 120 मिनिट में 240 मिनट में तो यहां तक इसमें ृधकि infection तक वैंद में आप जो भी है इहां सेट करेंगे तो प्रिजिक्टम यह आप यहां सब्सक्राइब हुए है यहां कीजूट सेटिंग ठीक है यहां पे आपको वालकेपर सिमल जाएंगे वालकेपर आप अपने कोडिंग याँ स्क्रीच करके अब लगा सकते हैं है यहां पे आपको डिफाल्ड सेटिंग मिल जाता है जिसे अभी प्रॉजेक्टर में ने ओन किया तो इसका ऊम पर पूरा एप सा रहा था, अब हम चाहते हैं कि हम जब प्रोजेक्टर को चालू करें तो प्रोजेक्टर आप पर चले जाए, SDMI 1 या SDMI 2 पर, तो यहां से आप को जो स्लेट कर लेंगे आप वो हो जाएगा, तो आप यहां से आउन कर देना, तो आउन पर पर प्रोजेक्टर डारेट ओन हो जाएगा एकी किलिक पर ठीके और बाकी लास्ट है तो यह लास्ट वाला तो दोस्तों मैंने कभी देखा ही क्या है इसका पंडा तो इसलिए इसको छोड़ देता हूं में, मुझे नहीं मालू ह इसके बारे में, और यहां से आप प्रोजेक्टर जो है, रिसेट कर सकते हैं, आपका प्रोजेक्टर जो है, रिसेट हो जाएगा यहां से पूरा पूरा नियूँ जेसा हो जाएगा, डिवाइस नेम आपको चेंज करना तो आपको अपने बार्डिंग नाम रख सकते हैं य तो आप Bluetooth और यहां पर system info आप देख सकते हैं यहां पर storage आप को यहां देखने के लिए मिल जाएगी 8GB internal memory मिलती है बागी जो भी इस्टेटर से आप यहां देख सकते हैं सामने ठीक है वीडियो पॉश्च करके देखिए न और यहां पर 1GB Ray में Android 9.0 है ठीक है और यह आप देख सकते हैं जो भी मॉडल यहां पर है system upgraded current version है latest version जो है इसमें डड़ा हुआ है ठीक है और यह सभी टिटेल जो भी आपके सामने है अब इतला तो मुझे नहीं मालूँ है यह कि पड़के बता हूँ जो काम की चीज़े वह में आपको बता दिये तो अभी तक मैंने जो है प्रोजेक्टर का टोटल सेटिंग आपको बता दिया है अब उससे कई लोग कूस्टे के सार्ट इसमें क्या ARC है तो भी इसमें ARC है आपको देखिए HDMI मोर्ड पे जाना अपने को इसमें अपने को मेनु बटन दवाना है इसके अंदर मेनु बटन दवाने का आद आपको यहां पे पिच्चर मोर्ड मिल जाएगा सेट करने के लिए वीवेड है अपना यूजर है स्टेंडर्ड है डायनामिक है और यह अपना सॉफ्ट है वीवेड यूजर तो जेसा भी आपको सही लगता है आपको सेट कर सकते हैं ठीक है नॉइस एड़ेशन यह मिडिल और यह मिल जाता है इसको तो आप ना कुछ भी जड़े तो ज्यादा बटर है बागी आपको मुझ से ज्यादा आइडिया तो आप करते रहें आपको जो सेटिंग समझ में आती है फिर भी आपको आपको वही नॉर्माल है कूल है और वार में जो अभी सबीर प्रोजेकटरों में आता है यहां पर हमोड़ेशन वह ज्याएगई आपकी तो यह द लिकाता हम इसाड़ने में कोछेश पर्मेंगे दिखा करने हमस्तों बोड़ें वीडियो थोड़ा लंबा होगा तो आपको यहां पर मैंने यह सेटिंग यहां दिखा दिया इसको थोड़ा पंटिलिन भी रख रहे हैं तो अपना अउट आपको आउट आटा है हैं और यहां SDMI का जो है वीडियो मोड दिया हुआ है तो यह आप देख सकते हैं यहां पर ऐसे वर्क करेगा हो जी नहीं मालो ठीक है यहां पर सांट सेटिंग हुआ ही है स्टेंडर है मूजिक है मूवी मोड है यूज मोड है यूजर है यूजर पर अपने गारिंग सेट कर सकते हैं आप ए वीसी आपको यहां मिल जाएगा यह सेटिंग यहां पर कुछ दिया और और आफ दिया हुआ है ठीक है, SPDF दिले, आडियो अनली सुनना हो तो वो दिया हुआ है, तो यह सेटिंग यहां दिया हुआ, PCMG है और यहां पर common सेटिंग है, तो HDMI सेट अप दिया हुआ है, यहां पर आप यहां देख सकते हैं, इसे अन कर लेना आपको, प्रोजेक्टर बिल्कुल, यहां पर जो भी possible है, मैंने आपको करके दिखा दिया है, ठीक है, तो यह HDMI का यहां option मैंने आपको दिखा दिया, यह पूरा, ओके, तो अभी हम इसे off कर देते है, HDMI ARC आपको मिल दाएगी प्रोजेक्टर में, और आप 5.1 movie भी प्ले कर सकते हैं, तो दोस्तों ज में जो है, कुछ वीडियो बगेरा जो है, प्ले करके दिखा देता हूं, ताकि आपको quality का idea लग जाए हां पर, ओके, तो मैं कुछ वीडियो सापको प्ले करके दिखाता हूं, और वीडियो भी इस तरीके से मुझे प्ले करने हैं के ताकि copyright climb ना है नहीं तो पूरी मेनभ ज को पैनीशन देखनी के लिए मिल राएं आपर है यह आप देख सकते हैं आपको हुआ बहुत ही जबर जब दस्केलिया आहयटी का कमाल है दोस्तों जो बहुत ही अच्छा है कार छाफ़ी देखनी के लिए मिलेगा आपको cioè को को मैं कि जो हे एक नमबर है projector की आप बिल्कुल projector purchase कर सकते हैं और super से ऊपर experience वोगा आपको projector में Yeah, voice भी बिल्कुल enough है जितनी voice होनी चीए जनरे स्वायद speaker की voice उतनी है wirkol के लिए आठी बहुत ही बैतरीन है प्रजेक्टर की यह USB से वीडियो प्ले है सुपर के लिए आठी है दोस्तों आपको बहुत ही अच्छा एक्सपीरेंस होगा प्रजेक्टर के अंदर के के मैं जो अगयरा देखने के लिए भी बहुत ही शान्दार है आप बड़े स्क्रीन का विल्कुल इंजोई कर सकते हैं प्रजेक्टर में तो दोस्तों मैंने यह क्वालिटी चेक करवा लिया वह एक बार HDMI से जो है मैं आपको प्रजेक्टर चला के दिखा देता हूं तो दोस्तों यहाँ पर जो भी पॉसिवल था मैंने करके दिखाया है प्रजेक्टर 16 फिट आट इंच की दूरी पर रखा है तो साटिंग का स्क्रीन साइज बना हुआ है ओके मॉडल यह रखा हुआ यहाँ पर अभी जो मैं मॉडल को वहाँ टॉप पे उपर सेट करता हूं और वहां से जो है आपको SDMI से भी कनेट करके चला के दिखाता हूं इसके फीचर तो गिरा ओके तो दोस्ते प्रजेक्टर मैंने वहां देखिए उपर रख दिया है SDMI भी कनेट कर दिया है मैंने इसके अंदर प्रजेक्टर का स्क्रीन जो है थोडा तेचा टाइप का है और बड़ा भी हो गया है क्योंकि मेरा स्क्रीन पहले था ना मेंसी प्रेंग को फोड़ा स्लोगर्ता हूं क्यूंकि मेरा स्क्रीन पेले 213 इंच का था बड़ वो मेरे रूम के हिसाब से जो की मेरा रूम का साइथ 26 वाइट सोला का है तो वो कुछ ज्यादा ही बड़ा लगता था इसलिए मैंने जो उसे ना छोटा कर दिया है 170 इंच के समसिंग कर दिया है तो यह मैं इसको डिजिटल अच्छे दोस्तों और आप यकीन वानी ब्रांडेट प्रोजेक्टर में जाएंगे ना क्वालिटी बहुत अच्छी रहती है उनकी कोई शक नहीं उनमें लाइड बहुत तेज रिता कलर भी देता तो कलर भी थोड़ा बैटर देखता है लेडी प्रोजेक्टर से ओके तो उसमें कोई शक नहीं है आपको क्वालिटी तो बैटर मिलेगा ही लेकिन वही है आप लाइफ तो देखिए आपको उसमें कम ही मिलती है एक और लेकिन फीचर दिये जो इसमें कूट-कूट के पशिसर भरे हुए दोस्तों यह कुछ नहीं मिलने वाला आपको उसके अंदर पेसे जरूर आपको ज्यादा देने पड़ेंगे, तो यह प्रोजेक्टर जो है मैंने पूरा फुल जो है यह आप देख सकते हैं, यहां फुल डेलाइट के अंदर यह देखिए, यहां पे इतनी लाइट भी अंदर आ रही, डोर ओपन है, कोई डार्क रून नहीं है, ओके, और screen size काफी बड़ा बना हुआ है, अभी जो है मैं, सिंप्रिंध ऊर्न ची रून करेंगे यहां हैं तो आपका Business टेखिए तो यहां कि इस रहे happens है, इस सीपर फोजेज इस से आद्स बड़ाहेगरा यहां पर दखा तो मैंने Android box चलाता हूं इसके अंदर। तो यहां पर connect कर रहा है मैंने तो यह देखी यहां पर connect हो गया है और जो मैं आपको यहां पर features कुछ दिखा रहा था ना कि जो कुछ एक दो features जो है ऑन नहीं हो रहे थे यहां पर तो मैं यहाप पर कोई वीडियो प्ले करता हूँ पहले फिर मैं आपको उसी वीडियो के उपर वो सेटिंग करके दिखाऊंगा आपको color setting वगेरा जो है ओके तो दोस्तों यही मेरा बेस्ट वीडियो है जो कि इसमें copyright आता ही नहीं है इसलिए इसी को ही पिले करके मैं आपको इसी पे ही color setting वगेरा देखाऊंगा प्रजेक्टर का यह देखिए बहुत ही प्यारी यहाँ picture quality देखने के लिए मिल दई है जो कि full 170 इंच का screen size बना है ठीक है थोड़ा बहुत बड़ा ही यह screen size मेरा 170 इंच से लेकिन आप 170 इंच की मालिये रॉंड फिगर में ठीक है 170 इंच के something यह screen size बना हुआ है सामने आप देख सकते हैं ओके तो जो है मैं प्रजेक्टर का voice भी मैंने बंद कर रखा था पूरा मैं अभी आपको voice भी सुना देता हूं प्रजेक्टर का voice बिल्कुल एनाफ है कोई भी कमी आपको नहीं लगेगी दोस्तों यहां तक कि यह तो मैं यह चला रहा हूं यह दि आप इसमें कोई ऐसा sound को लिए करेंगे ना तो यह जो है आपका यहां पर मैं आपको सेटिंग दिखा रहा था पिक्चर सेटिंग ओके स्टेंडर्ड है और यहां पर क्या दिखा रहा था मैं आपको यह सेटिंग तो यह जो है यह यहां पर देखिए यह कितना फरक पड़ता यह दोनों चीजों से यह आप देख सकते तो इसमें ब्राइटनेस थोड़ा काम हो रहा है इसमें थोड़ा ज्यादा हो रहा है ठीक है और अप्शन भी आपको यहां मिल जाएगा मैंने ओन कर दिया है आप देख सकते हैं और हाँ यह है यहां पर यहां पर आपको ऑटो है ऑटो के बाद में जो है मैं अभी एक सिकंट सीन चेंज हो जाएए फिर मैं आपको दिखाता हूं और क्वालिटी बहुत ही बैठरी ने दोस्तों वीडियो बेसे भी बहुत लंबा हो इससे तो हमें जाना है मौर सेटिंग में मौर सेटिंग मैं जाके और तो है आपको यहां गराफिक्स का ऑप्षण मिल जाएगा और वीडियो का तो सबी पे आपको जो हुआ क्वालिटीए थोड़ा-थोड़ा तो चั้시 ह soon य होता ही क्वालिटी मैंने देखा है इसमें होता क्या है?, मैं आपको दिखाता हूं सब योง मठीच के देखी है, आप यहां पर देख सकते हैं कि क्या अफर्क ठीक है यह आप देख सकते हैं और यह आटो मोड पर ठीक है तो यह सब यहाँ पर फीचर्स दिये हुए और बहुत ही बैठरीन दोस्तों आपको इसमेना फीचर्स मिलते हैं और लाइव भी बहुत ज्यादा मिल दी आपको यहां देखने के लिए बाकी HDMI ARC सेटिंग तो मैंने जानकारी लेने के लिए आप मुझसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं मेरा कॉंटेक्ट नमबर जो है आपको यूटूब पर मिल जाएगा सुबह नो बज़े से रात के बारावे तक आप कभी भी कॉल या मैसेज मुझे कर सकते हैं आपको तुरंत रिप्लाय मिलेगा ठीक है और आ सॉफ्ट है मैं पहले एक सीन को पॉश्ट करता हूं फिर आपको दिखाता हूं यहां आप देख सकते हैं यहां पर डायनामिक है यह स्टेंडर्ड है ठीक है स्टेंडर्ड डायनामिक सॉफ्ट वीवेट यूजर यहां पर जो आपको सेटिंग सही लगता आप अपने सकते हैं और यहां नीचे कलर टेंपरेचर दिया हुआ है जो आपको सही लगता आप अपने कोडिंग कर सकते हैं अब बहुत ही प्यारी के लिए आटी है दोस्तों पजिक्तर की तो यहां जो है दोस्तों मैंने टोटल सेटिंग दिखाने के कोशिच करी है ठीक है और आप जो ह आपको यूटूब पर मिल जाएगा सोबह 9 बज़े से रात के 12 बएं तक आप कभी कॉलिया मेसेज मुझे कर सकते हैं आपको तुरंत रप्लाइ मिलेगा प्रजेक्टर का प्राइस 25,000 रुपे दोस्तों लेटेस्ट प्राइस 25,000 रुपे दोस्तों देखी प्राइस इसमें जो भी श्टोक आता है ना उसमें प्राइस जादा ही होता कम नहीं होता इसलिए मैं यूटूब पे प्राइस नहीं बताता था पर कई मेरे वीवर्स बोलते थे के सरा प्राइस नहीं बताते हैं प्राइस बताया करो हाँ एक चीज और मुझे ध्यानारी वीवर्स का नाम ल सब्सक्राइब करें नो बज़े से रात के बारे बाएं थिज ब्लकुल बेज़ेज़क्ट या वाट्स आप में सिपलाइब लेगा और कैश्ण डिलिवरी कि लिए आप मुझसे content कर सकते हैं और जाद जांकारी के लिए भी आपको सारे detail मिल जाएगी cash on delivery के लिए आपको कुछ confirmation amount मुझे देना होगा ठीके तो उसके बाद में जो भी आपको सही लगता है कुछ confirmation amount देना होगा तो बस और जो बेलेंस जैसे मानके चली पच्छे सजार का प्रजेक्टर है आपने 500 मुझे confirmation के लिए या 1000 पे दिए तो 500 आप देते हैं मुझे तो 24,500 बस था या 24,500 तो जब आप प्रजेक्टर रिसीफ करने जाएंगे आप बंदा आपके या प्रजेक्टर लेक्टर आएगा तो आपको महाँ पर 24,500 पे करने पड़ेंगे ऐसा नहीं कि जो आप मेरे को confirmation के लिए देंगे तो एक्स्ट्रा में ले लिया जाएगा आपसे इसा काम नहीं करते हैं जो है टोटाल उसी कोस्ट में आपका हो जाएगा कोरियर चार्ज नो एक्स्ट्रा चार्ज ओके तो बिल्कुल जो बात है किलिया रहे दोस्तो तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तो तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए जो भी पसिवलता मैंने दिखाया और मैं यहाँ पर जो है डेमो कर रहा था टीसल्टी 35 ए मॉडल का ओके तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो थेंक्यू